काफ़ी सारे लोग इस बात से कंफ्यूज होते हैं कि इन दोनों में से कौन सा aloveragel हमारे लिए अच्छा रहेगा। और ये सही बात भी है, क्योंकि जब हम मार्केट में aloveragel खरीदने जाते हैं, खास तौर पे Patanjali का aloveragel, तो हम बिल्कुल कंफ्यूज हो जाते हैं कि इन दोनों में से कौन सा aloveragel हमें लेना चाहिए और कौन सा हमारे लिए अच्छा रहेगा और क्या इनके कोई साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं या नहीं। ये सारा कंफ्यूजन आपके दिमाग में जरूर चलता होगा। तो नमस्कार, मेरा नाम है जितेश और आपका बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल में। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना, तभी आप इन दोनों के बारे में अच्छे से जान पाएंगे और जो आपके मन में कंफ्यूजन है कि इन दोनों में से कौन सा आपके लिए अच्छा रहेगा, तो ये कंफ्यूजन भी आपका दूर हो जाएगा। चलिए तो फिर बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों के प्राइस के बारे में। अगर पहले बात करें इस aloveragel kesar chandan की, तो इसका प्राइस जो है वो एक सौ दस रुपये है, जो आपको एक सौ पचास एम एल के पैकिंग में मिलता है। लेकिन वहीं अगर हम बात करें इस नॉर्मल aloveragel की, तो इसका प्राइस जो है वो नब्बे रुपये है और इस नब्बे रुपये में ये भी आपको एक सौ पचास एम एल की पैकिंग में मिलता है। तो अगर क्वांटिटी के हिसाब से देखें तो दोनों की क्वांटिटी जो है वो सेम ही है, यानी दोनों की क्वांटिटी एक सौ पचास एम एल ही है। लेकिन अगर हम कीमत यानी प्राइस के हिसाब से देखें तो aloveragel kesar chandan के मुकाबले नॉर्मल aloveragel का जो प्राइस है वो बीस रुपये कम है। और अगर हम बात करें इन दोनों के इंग्रेडिएंट्स की, तो सबसे पहले अगर हम बात करें इस aloveragel kesar chandan की, तो इसके अंदर 89% घृत कुमारी यानी एलोवेरा डाला गया है और इसके साथ ही इसमें 0.01% केसर और 0.10% सफेद चंदन डाला गया है और साथ ही इसमें विटामिन ई और परमिटेड कलर सुगंधित द्रव भी ऐड किया हुआ है। और वहीं अगर हम बात करें इस नॉर्मल aloveragel की, तो इसमें 90% केवल घृत कुमारी यानी एलोवेरा ही डाला गया है और साथ ही इसमें विटामिन ई, परमिटेड कलर और सुगंधित द्रव भी ऐड करा हुआ है। यानी कुल मिलाकर देखें तो इसमें केवल आपको aloveragel ही मिलता है। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके मेन टॉपिक पर कि इन दोनों में से कौन सा आपके लिए सही रहेगा और इन्हें यूज करने का सही तरीका क्या है। इसी में आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। तो पहले बात करते हैं इस aloveragel kesar chandan के how to use की। तो जैसा कि इसमें तीन स्टेप दिए हुए हैं, जिसमें पहला दिया हुआ है सोने से पहले aloveragel kesar chandan से चेहरे पर मसाज करें और चेहरे पर एक लेयर बनाकर छोड़ दें। सुबह उठकर गुनगुने पानी से चेहरा धो लें। और दूसरा इसमें लिखा हुआ है सुबह नहाने से 30 मिनट पहले यानी आधा घंटा पहले चेहरे पर aloveragel kesar chandan को लगाकर छोड़ दें।
तीसरा और लास्ट इसमें लिखा हुआ है, त्वचा के विकारों जैसे खुरदुरापन, दाग धब्बों आदि में aloevera gel kesar chandan से 5-7 मिनट तक मसाज करें। तो इन तीनों स्टेप को पढ़ने के बाद इससे साफ यही मालूम पड़ता है कि ये जो aloevera gel kesar chandan है, इसे आप केवल अपने फेस पर ही यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसके प्रयोग विधि में ऐसा कहीं पर भी लिखा नहीं गया है कि आप इसे अपने बालों पर भी यूज कर सकते हैं। लेकिन वहीं अगर हम इस नॉर्मल aloevera gel की बात करें तो इसे हम अपने फेस पर तो यूज कर ही सकते हैं और इसके साथ ही साथ अपने बालों पर भी यूज कर सकते हैं। जैसा कि इसमें लिखा भी गया है, बालों की समस्याओं जैसे बालों का झड़ना, बालों का ना बढ़ना, बालों का कमजोर होना और डैंड्रफ की समस्याओं में नहाने से 15 मिनट पहले aloevera gel से मसाज करें। तो मैं तो आपको यही कहना चाहूँगा कि अगर आप केवल फेस पर ही aloevera gel अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए ये aloevera gel kesar chandan अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें एलोवेरा के अलावा भी आपको केसर चंदन का भी फायदा देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप अपने फेस के साथ साथ अपने बालों के ऊपर भी aloevera gel का फायदा देखना चाहते हैं तो आपके लिए ये नॉर्मल aloevera gel बढ़िया रहेगा, क्योंकि आप इसे हर तरीके से यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों वैसे तो ये दोनों ही जेल काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से आपके लिए नॉर्मल aloevera gel अच्छा रहेगा, क्योंकि आप इसे हर तरीके से यूज कर सकते हैं। लेकिन फिर भी डिसाइड तो आप ही को करना है कि आपके लिए कौन सा सही रहेगा। दोस्तों अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन फिर भी इसको स्किन पर अप्लाई करने के बाद आपको कुछ स्किन एलर्जी कुछ ऐसा फील होता है तो आप इसे यूज करना बंद भी कर सकते हैं, या फिर आप अपने चेहरे पर फ्रेश एलोवेरा का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों तब तक के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।